शंक से हुने वाले फाइदे जिनका लाब हम अपने जीवन में सुक शान्ती को बढ़ाने के लिए उठा सकते हैं जी हाँ दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं शंक से हुने वाले फाइदे के बारे में जिनका लाब हम अपने जीवन में सुक शांती को बढ़ाने के लिए उठा सकते हैं तो देखते रहे हमारा ये वीडियो नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है चमतकारी तोटके में हम आपको दिखाते हैं चमतकारी तोटके, असरदार तोटके, वास्तु शास्त्र के उपाए, आपके जीवन की हर मुश्किल का समाधान तो अगर आपने चमतकारी टोटके चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत इसे सब्सक्राइब कीजिए आईए दोस्तों जानते हैं कि शंक से होने वाले फायदे कौन से हैं जिनका लाभ हम अपने जीवन में सुक शान्ती को बढ़ाने के लिए उठा सकते हैं दोस्तों भागवत पुराण के अनुसार जब श्रीकृष्ण जी की शिक्षा पूरी हुई तो उन्होंने अपने गुरू रिशी संदीपन जी से दक्षणा लेने का आग्रह किया इस पर रिशी संदीपन ने कहा कि मेरा एक पुत्र समुद्र में डूबा हुआ है आप उसे ले आओ तब श्रीकृष्ण उनके पुत्र को लेने के लिए समुद्र में गए और वहां उन्हें शंखा सुर का वद भी करना पड़ा और तब से ये माना जाता है कि शंखा सुर के वद के पश्चात उसका जो खोल बच गया था उसी से शंख का निर्माण हुआ था साथ ही उस शंख का नाम पांच जन्य रखा गया था ब्रह्म वैवर्त पुरान के अनुसार शंख सुर और चंद्रमा के रूप की तरह ही देव स्वरूप है और इसके आगे के हिससे में गंगाव सरस्वती और पीछे के हिससे में वरुण तथा मध्य में ब्रह्माजी वास करते हैं दोस्तों ऐसा माना जाता है कि शंक की ध्वनी बहुत पवित्र होती है। इसकी ध्वनी से रोगों, राक्षसों और पिशाचों से भी रक्षा मिलती है। इस पर एक मुहावरा भी बना है। शंक बाजे, बालाएं, भागे। जी हाँ दोस्तों, इसके साथ ही इसकी ध्वनी से गरीबी और दुख भी दूर हो जाते हैं। आपकी आयू भी लंबी होती है। शंक की ध्वनी में वातावरण में मौझूद छोटे-छोटे किटाडूं को भी मारने की शमता होती है। शंक की ध्वनी आपको हरनिया की रोग से भी दूर रखती है। दोस्तों अगर आपके धन प्राप्ती के मार्ग रुके हुए हैं तो उन रुकावटों को दूर करने के लिए आपको कला निधी शंक का नियमित रूप से प्रयोग करना चाहिए। इससे आपको अद्भुत लाब की प्राप्ती होगी। इसके अलावा अगर आपके घर में कलेश होता है तो वो भी विश्नु शंक को अपने घर में स्थापना करके दूर किया जा सकता है। साथ ही ये निश्चित माना जाता है कि यदि आपके घर में नियमित रूप से शंक की पूजा तुलसी जी के साथ होती है तो आपके घर से सभी परेशानिया दूर हो जाएंगी। जैसे की रोग, कलेश और अशान्ती सभी तरह की परेशानिया आपका घर छोड़ कर दूर भाग जाएंगी। अगर कोई व्यक्ति बोलने में असमर्थ है या उसे कोई वाणी दोश है तो उसे शंक बजाना चाहिए। इससे उसका वाणी दोश तो हटेगा ही। साथ ही उसके फेपड़े के रोग जैसे दमा, संक्रमन, दिल की बिमारी सभी से मुक्ति मिलेगी। दोस्तों इसके अलावा एक ऐसी मानिता है कि आप पूजा शुरू करने से पहले शंक में जल भर ले। फिर आप उस पर चंदन का टीका लगा ले। माना जाता है कि इससे शंक के अंदर का जल पवित्र हो जाता है। उसके पश्चात आप उस जल को समस्त पूजा सामगरी और सभी उपस्तित लोगों पर छिड़कें ताकि पूजा के लिए सभी के मन और तन पवित्र हो सकें। इसके बाद ही आपको अपनी पूजा को आरं दोस्तों, ऐसा माना जाता है, कि अगर आपके घर में किसी भी तरह का वास्तु दोश या ग्रहों से संबंधित दोश है, तो आपको अपने घर में शंक की इस्थापना जरूर करनी चाहिए। पाह में विलम या कोई और दोशों को भी दूर करने के लिए किया जाता है। शंक का महत्व हर जगे, हर धर्मग्रेंथ, हर व्यक्ति से जुड़ा है। साथ ही आपको शंक की महत्वता हर जगे देखने को मिलती है। चाहे फिर वो देविस्थान हो या फिर युद्धिस्थान। सत्युग से लेकर आज कल्युग तक शंक ने अपना एक एहम इस्थान बनाया है। पूजा स्थल में इसकी ध्वनी हर इंसान के मन में आस्था का भाव जगाती है। तो वहीं युद्ध स्थल में ये युद्धाओं के अंदर जोश को उत्पन करती है, साथ ही युद्ध की शुरुवात और अंत दोनों को शंक की ध्वनी से किया जाता है, तो दोस्तों ये था शंक का महत्व हमारे हिंदू शास्त्र के हिसाब से, आपको हमारा ये वीडियो क कमेंट सेक्षन में लिख सकते हैं दोस्तों हम आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा इसे लाइक कीजिए अपने दोस्तों और परिवार जनों के साथ शेर कीजिए तथा हमारे चानल चमतकारी टोटके को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आपको इसी तरह के लाबदायक वीडियो हमेशा देखने को मिलते रहेंगे दोस्तों देखते रहिए चमतकारी टोटके